अपने जो भी साथी संगाती उनको बुला लीजिए please. Over to you sir.
Welcome back my community. दोस्तों मैं उर्मिंदर सर के माध्यम से यही कहना चाहता हूं, पांच मिनट हैं, डेढ़ सौ की संख्या हो चुकी है। जितने ही लोगों को आप यहाँ लाना चाहते हैं, suspective, prospective, recruited, friends, near dear या आपके ऑलरेडी एसोसिएट्स, उन सभी लोगों को लेके आ जाइए। बारह पांच पे, यानी कि बारह दो हो गए हैं, बारह छह पे मैं अपनी मीटिंग शुरुआत करूंगा। Over to Urminder sir.
Thank you very much sir. तो कंटिन्यू करता हूं दोस्तों अपनी बात को कि wychain इकोसिस्टम में कर क्या रहे हैं। तो wychain इकोसिस्टम में देखो बेसिक थिंकिंग wychain की क्या है, केवल और केवल तीन पॉइंट है wychain के। अगर आप इन्हें देख लेते हैं, समझ लेते हैं, रट लेते हैं तो आपके लिए wychain में काम करना बहुत आसान होगा। पहला है यहाँ पर लॉन्ग टर्म थिंकिंग। आपको हमेशा लंबे समय के लिए सोच करके ऐसी तकनीक को ईजाद करना है, सुव्यवस्थित बनाना है जो लोगों के काम की हो। तो नंबर वन हम, हमारी जो, जो पहली फिलॉसफी है वो क्या है, लॉन्ग टर्म थिंकिंग। दूसरा क्या है, कीप क्वाइट, ज्यादा चिल्ला चोट नहीं मचाना। जो काम कर रहे हैं, बोलते हैं ना, एक आपने सुना होगा आजकल सोशल मीडिया पे कि आ, मेहनत इतनी शांति से करो कि सफलता शोर मचा दे। वही फिलॉसफी यहाँ पर हमारी भी है। तो दूसरे नंबर की क्या है, कीप क्वाइट। तीसरे नंबर की सबसे इंपॉर्टेंट क्या है पता है, नर्चरिंग द वैल्यू। आपने जो वैल्यू क्रिएट की है या बनाई है, धीरे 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 करके उसे नर्चर करना, और साल दो साल बाद आप देखोगे, अभी क्या होता है कि शुरुआत में जब किसी चीज का कंस्ट्रक्शन होता है ना, खेत जब किसान जोतता है तो उस समय वो बिल्कुल एक उजाड़ सा रहता है, उसको धीरे से उसमें बीज डालता है, खाद डालता है, पानी डालता है, लेकिन दस पंद्रह बीस दिन बाद देखता है तो उसमें से अंकुरण होता है, थोड़ा थोड़ा खेत ठीक दिखने लग जाता है। महीने भर बाद देखता है तो हरियाली आ जाती है, लेकिन जहां दो तीन महीने बाद देखता है तो उसमें फल भी, फूल भी, बीज भी आता है। आपको नहीं लगता ऐसा ही सब कुछ wychain के अंदर हो रहा है? पहले इसे जोता गया, फिर उसमें बोया गया, ठीक है। बोने में क्या होता है, जब आप बोते हो बीज को तो कुछ बीज के लोग भी आते हैं, चिड़िया टाइप के जो खा जाते हैं, लेकिन ठीक है वो इतने नहीं होते और वो इकोसिस्टम का हिस्सा है। कोई भी काम जब आप बड़ा करने जाओगे तो सब अच्छा ही अच्छा हो, ऐसा कभी ना हुआ है ना आगे कभी होगा। और अगर मान लो कि सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं दिक्कत है। सब बुरा बुरा हो रहा है, इसका मतलब कहीं दिक्कत है। लेकिन क्या है कि अच्छा बुरा अच्छा बुरा का एक अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो मान के चलिए कि हम एक बहुत बढ़िया जगह हैं। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, निरंतरता, कंसिस्टेंसी। अगर एक जैसी चीजें चल रही हैं, अच्छी बुरी अच्छी बुरी अच्छी बुरी, तो अभी दोस्तों आ, मैं अच्छी चीजें तो थोड़ा रट लेता हूँ। पिछले दिनों सतीश कौशिक जी का निधन हुआ, उनकी एक बात जो काफी पहले उन्होंने कही थी मुझे रटी हुई है कि अगर असफलता को लगातार आप टालते भी रहते हो ना तो एक दिन आप सफल हो जाते हो।
तो यहाँ अच्छी अच्छाई बुराई अच्छाई बुराई का कॉम्बिनेशन प्रॉपर आप करते रहते हो तो डेफिनेटली एक दिन ऐसा आता है कि आप जो चाहे वो अपना सकते हैं। आपके पास में चॉइस हो जाती है, सफलता चाहते हो तो वो आपको मिल जाएगी यहाँ पर, अगर सफलता चाहते हो तो वो आपको मिल जाएगी। अब आप सोचिए कि लोग क्या चाह करके असफल होना चाहते हैं, चाह करके तो केवल सफल होना चाहते हैं। तो यहाँ पर और जब चॉइसेस साल दो साल बाद हमारे पास में होंगी तो हम चाहें तो यहाँ पर गिव अप कर सकते हैं, हम चाहें तो यहाँ पर उसे टेक ओवर कर सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं दोस्तों, ये समझना, ये जानना, अलग अलग तरीकों से कई सारे जो चीजें लोगों ने सोची भी नहीं है, हमने वहां यहाँ पर इस wychain सिस्टम के अंदर वो खड़ी करके आपके सामने दिखाते हैं। ठीक है, तो बारह बजकर के पांच मिनट हो चुकी हैं। सर अगर कंफर्टेबल हो तो देखिए ये वो हैं, ये आ, इनको
You thank you so much Raminder sir. अब मैं हैंडओवर ले ही लेता हूं, 200 लोग हो चुके हैं।
प्लीज प्लीज <laughs> ठीक सर, ओके, ओवर टू you.
और दोस्तों शुरुआत करते हैं अपने टीवीसी यानी कि टेलीविजन एड से। और आज मैं जीरो से अभी तक जो हमने लगभग 27 महीने की जर्नी पूरी की है उसका विवरण दूंगा। आज दो बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करूंगा, जो मेरे एक बहुत परम मित्र हैं, बड़े भाई हैं, सीपी पटेल जी सूरत से, उनके कहने पे, आह्वान पे मैंने ये किया है। और तमाम उन लोगों को जिनको आज अर्ली अडेप्टर के रूप में wyzth मिला है, और तमाम वो लोग जो हर फेज में wyzth के साथ हैं, उनको एश्योरेंस दूंगा कि कौन से चार पिलर हैं और हम कहां काम कर रहे हैं, और ये आखिरी स्टेज हमारी चल रही है अपने wyzth इकोसिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने की। तो शुरुआत करते हैं यहां से, ध्यान से देखिएगा इस टीवीसी को जो ऑलरेडी टीवी पे कई बार, कई साल या छह महीने से आ चुका है।
Hi, I'm Edward, and I'm here to tell you that techies love dapping on wychain blockchain. The world's first wrapped blockchain will be revealed soon. Stay connected.
दोस्तों यहाँ पे भी मैसेज दिया हुआ है कि हैशटैग दिसंबर 2025, और इससे पहले मैंने ऑलरेडी न्यूज़पेपर एड लगाया था, वहां पे भी हमने मैसेज दिया हुआ है हैशटैग दिसंबर 2025। और उर्मिंदर सर ने भी अपनी इस अभी 10 मिनट की वार्ता में बताया कि हैशटैग दिसंबर 2025 एक मैक्सिमम टाइम है, उससे पहले पहले या उस टाइम तक हम अपने wyzth को बाइनेंस कुकॉइन गेट डॉट आई ओ पे इथेरियम के डेवलपमेंट के माध्यम से वहां लिस्ट करने की तैयारी में हैं। आप में से बहुत सारे लोगों को मैंने कई कई बार इथेरियम की एसोसिएशन के एग्रीमेंट शो कर रहे हैं, उसकी हैशेस शो करी हैं, और जो डेवलपमेंट हमारा एल टू का शुरू हुआ है वो भी मैंने शो करने के लिए सितंबर एंड का टाइम मांगा है, जिसमें ब्लॉक्स हमारी चेन के बनने शुरू हो गए हैं। और यहाँ पर एल टू चेन में जो मैं ब्लॉक्स की बात बता रहा हूँ, बेसिकली कोडिंग है वो, उसको मैं शायद अगले 15 से 20 दिन में भी रिवील कर दूंगा। दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की उस टाइम से जिसमें बहुत पुराने लोग हमारे साथ थे, यानी कि कम्युनिटी जहां से शुरू हुई। और यहां पर मैं दिखाना चाहता हूं वाइजेथ एज अ टोकन हमने 5 फरवरी 2021 को गठन किया था और अगर हम ध्यान से देखें तो 9557 इसके अंदर होल्डर्स थे, यानी कि तकरीबन 2 से ढाई हजार, तीन हजार पब्लिक। और दोस्तों यहां से हमने ये 27 महीने पहले एक टोकन की जर्नी शुरू करी और इस जर्नी, जर्नी को लेते हुए हमने अपना माइग्रेशन करा 5/1/2022 में और वहां पर अपनी फुल्ली एल वन चेन बनाई। एल वन चेन बनाने के लिए आप यहाँ ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि वाइजेथ की ये एल वन चेन है, सबके सामने है, जिसपे तकरीबन 2 करोड़ के आसपास वॉलेट एड्रेस हैं। टोटल ट्रांजैक्शन भी लगभग लगभग आप कह सकते हैं 2 करोड़ से ज्यादा है। इसी के साथ साथ इस पे जो हमने एल वन का भी काम हमारा चल रहा है, उसमें वाइजेथ के कलर कॉम्बिनेशन के साथ और वाइजेथ की नई स्ट्रेटजी के साथ यहाँ पर इसका एक स्कैन आपको अगले 15 दिन के अंदर fully flash with rate and everything देखने को मिलेगा, आदान प्रदान के लिए मिलेगा। और आप यहाँ मेटामास्क के वॉलेट के सौजन्य से आप अपनी ट्रांजेक्शन्स को कर सकते हैं और करने के लिए तत्पर हो सकते हैं। और इन ट्रांजेक्शन्स को आप एक फुल्ली इक्विप्ड स्टैटिस्टिक, अ, स्कैन के साथ यहाँ एनालिसिस भी कर सकते हैं या एनालिटिकल वे में जा सकते हैं। इसके साथ में मैं बताना चाहूंगा तो दोस्तों इथेरियम ने जो ऑलरेडी एक पहली वर्ल्ड की जेके ईवीएम चेन डेवलप की है, उसका नाम है पॉलीकन जेके ईवीएम। इसके बाद वो लगभग 2 या 3 और कर रहा है और चौथा जो ब्लॉक यहाँ पे दिसंबर या सॉरी क्वार्टर वन 2024 में जो रिवील होने जा रहा है वो हमारा है। तो यहाँ पर जो जेके ईवीएम की लड़ाई चल रही है या जेके ईवीएम पे सारी दुनिया आ रही है, ये ऐसी टेक्नोलॉजी है जो इथेरियम को स्केल अप कर रही है और इथेरियम को स्केल अप करने के साथ साथ इथेरियम जैसे यहाँ पे फाउंडेशन उनके अंदर अपने इन्वेस्टमेंट्स तत्पर है या करने के लिए तैयार है। दोस्तों हम क्या कर रहे हैं, हम बेसिकली आज की तारीख में अपने आप को सुनिश्चित कर रहे हैं एक टोकन की जर्नी से, मिनिमम अमाउंट ऑफ टेस्टिंग से और मिनिमम अमाउंट ऑफ पब्लिक से, एक बीटा टेस्टिंग से टोकन से हम अपनी एल वन चेन पे गए। एल वन चेन के माध्यम से हम धीरे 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 नर्चर होके कम्युनिटी को डेवलप करते करते वहां पर इथेरियम के साथ पहुंचे और इथेरियम के साथ पहुंचने के बाद हमने एक ऐसा उससे कोलैबोरेशन एसोसिएशन किया जिसमें जेके ईवीएम वाइजेथ की चेन को हम लाने के लिए तत्पर हैं और तमाम अर्ली अडॉप्टर के रूप में जितने भी लोग यहाँ पर हैं उनको वो सौजन्य मिल रहा है, वो तरीका मिल रहा है या वो ऐसे इकोसिस्टम में आ रहे हैं जो कि वाजिब है, क्योंकि यहाँ पर एक डायरेक्ट सेलिंग के माध्यम से हिंदुस्तान 36% से ज्यादा कंट्रीब्यूशन रखता है ये अपने इस इकोसिस्टम में जिसको हम Crypto बोलते हैं या उसके अंदर सारी Crypto आती हैं, वहां से छिन छिन प्रकार के भिन्न भिन्न प्रकार के हम कुछ अच्छे आप कह सकते हैं डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएट्स के साथ बन के आगे तक बढ़ते आए हैं।
दोस्तों आज अगर हम बात करें तो इकोसिस्टम में चार पिलर बहुत मजबूत हैं और ये मैं क्रिप्टो इकोसिस्टम की बात कर रहा हूं, जहां पे सबसे पहले आती है टेक्नोलॉजी। उस टेक्नोलॉजी के अंदर ये देखना पड़ेगा कि आने वाले तीन से पांच साल के लिए हमें टेक्नोलॉजी चेंज करनी ना पड़े, या जो मॉडरेट टेक्नोलॉजी है उसको अडॉप्ट करना चाहिए, या आने वाले टाइम में इस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करके एटलीस्ट पांच साल के लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी नियमबद्ध रूप से रहे। दूसरा स्टेप, दूसरा इसके अंदर स्टेप होता है जिसको हम बोलते हैं कम्युनिटी। कि कम्युनिटी को वहां पर हम किस माध्यम से ला सकते हैं, वो डेवलपर कम्युनिटी भी होती है, वो ट्रेडर कम्युनिटी होती है, वो होल्डर कम्युनिटी होती है, इसके साथ साथ इंक्यूबेटर कम्युनिटी होती है। तो यहाँ पर जो इंक्यूबेटर है शायद वो वर्ड सबको नया लग रहा होगा, लेकिन ये तमाम वो स्टार्टअप्स होते हैं जो बेसिकली एक ब्लॉकचेन के ऊपर आने के लिए तत्पर होते हैं, अग्रसर होते हैं, और इनको ब्लॉकचेन के माध्यम से हम अलग अलग रूप से अलग अलग स्टार्टअप के रूप में इंक्यूबेट करते हैं और इन्हें इंक्यूबेटर बोलते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो इसमें बात आती है टोकनाइजेशन की, या उस टेक्नोलॉजी का कॉइन बेस क्या है, और वहां पर एक फैक्टर निकल के आता है प्राइस डिस्कवरी। तो वहीं से ही एक चौथा स्तंभ खड़ा होता है जिसको हम लिक्विडिटी बोलते हैं। दोस्तों अगर हम ध्यान से देखें तो सबसे पहले हमने टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लिया, करते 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 हम इथेरियम जैसी टेक्नोलॉजी के साथ अपने आप को इथेरियम स्केलेबल बनाने के लिए वहां पर जेके ईवीएम जो अगले पांच साल के लिए सक्षम टेक्नोलॉजी है उसके साथ वहां डेवलपमेंट में शुरू हो चुके हैं। और जो टेक्नोलॉजी हमने पिछले सत्ताईस अट्ठाईस महीने से बनाई, वहां पर धीरे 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 हम अपनी कम्युनिटी लाए जो बायर ट्रेडर सेलर के रूप में है या होल्डर के रूप में है, और हो सकता है दो चार पांच दस वहां पे इंक्यूबेटर के रूप में भी आए हों। तो वहां से हम आज जेके ईवीएम की आप कह सकते हैं डेवलपमेंट फेज में इथेरियम के साथ अग्रसर हो गए, तत्पर हो गए या आने के लिए सुनिश्चित हो गए। अब बात करते हैं चौथे स्तंभ की जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो स्तंभ कौन सा है? हो सकता है आप सभी लोगों को समझ में आ गया हो, हो सकता है आप लोगों को समझ में नहीं आया हो, लेकिन दोस्तों वो चौथा स्तंभ है हमारा आज की तारीख में लिक्विडेटर। और लिक्विडेटर कहां से आएगा? लिक्विडेटर आएगा हमारे WyScale से, यानी कि WyScale एक ऐसा कंपोनेंट है, एक ऐसा वेंचर है, एक ऐसा डाओ है, एक ऐसा वेब थ्री है जो आने वाले टाइम में हमारी वाई चेन जेके ईवीएम में एक लिक्विडेटर का या लिक्विडिटी प्रोवाइडर का काम करने वाला है। तो दोस्तों ये क्या है? अगर आप ध्यान से देखें तो न्यूज़पेपर के एड में साफ साफ लिखा हुआ है बिकम अ डेफी एडवाइजर, यानी कि डिसेंट्रलाइज्ड finance एडवाइजर बनने का मौका है। यहाँ पर सीधे सीधे हम भिन्न भिन्न प्रकार से छोटे छोटे इन्वेस्टर ला सकते हैं, पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार। और ये छोटे छोटे इन्वेस्टर अगर हमारे कैरियर के अनुसार, अगर हमारी टीम के अनुसार बना के यहाँ पे निरंतर रूप से आते हैं, तो मेरे हिसाब से जो अगला ढाई साल हमारे पास है उससे पहले ही हम अगले साल क्वार्टर वन में इथेरियम के साथ एक्सप्लोर हो रहे हैं। उसके बाद हो सकता है क्वार्टर टू के अंदर ही या क्वार्टर थ्री के अंदर ही या क्वार्टर फोर के अंदर ही हम शायद यहाँ अपनी वाई चेन के लिए WyScale को बहुत बड़ा एक लिक्विडिटी प्रोवाइडर बना के और उस मुकाम पे ले जाएंगे जहां पे हमें एक चेन के लिए लिक्विडिटी चाहिए होती है।
आप सभी लोगों का जो भी यहाँ एक्सपीरियंस है पिछले पांच साल का, छह साल का, आठ साल का, दस साल का, उस सारे एक्सपीरियंस में आपने डायरेक्ट सेलिंग के माध्यम से प्रोडक्ट में कहीं काम किया है, किसी Crypto प्लेटफॉर्म पे काम किया है, लेकिन यकीन मानिएगा ये सारे एक्सपीरियंस आपके दर बाई दर या तो एड ऑन हुए हैं या आपको कहीं ना कहीं प्लेटफॉर्म छोड़ना पड़ा है या दूसरे को अपनाना पड़ा है। मैं पहले दिन से ये याद दिलाना चाहता हूं दोस्तों, WYZTH को ना तो मैं मार सकता हूं, ना हम में से कोई मार सकता है, ना नीयत खराब हो सकती है और ना ही हम में से कोई ऐसा छल कपटी काम कर रहा है जिससे शायद आने वाले टाइम में हम WYZTH के इकोसिस्टम पे ये अपनाएं कि ये इकोसिस्टम नहीं चल पाया या नहीं आगे चलने के लिए तत्पर है। हम चारों स्तंभ पे भरपूर काम कर रहे हैं, लेकिन वो भरपूर काम सिर्फ बीटा का है, यानी कि यहाँ निम्न स्तर के लोगों के साथ कम्युनिटी बनाई, निम्न स्तर की टेक्नोलॉजी हमने बनाई और उसको स्केल अप करने के लिए इथेरियम का सहारा लिया। ऐसे ही यहाँ पे निम्न स्तर की जो कम्युनिटी बनाई उसको स्केल अप करने के लिए WyScale का सहारा ले रहे हैं। और तीसरा स्तंभ जो यहाँ पर हम एज अ लिक्विडिटी प्रोवाइडर बनने वाले हैं, वो जो तमाम है जो यहाँ पे जनसंख्या है या तमाम स्केर्ड लोग हैं, उनको यह लाने का मौका है। और हमारा जो एक्सपीरियंस है, हमारा जो डोमेन है, उसके साथ हमें आने वाले टाइम में अपने टीम को बना के प्रोफेशनल इंट्रीगेंट्स डाल के यहाँ WyScale को खड़ा करने का मौका है। और तमाम तरीके से जो चीजें इकोसिस्टम के अंदर Crypto में होती हैं उसको वाजिब तरीके से अपनाने के लिए हमने तमाम लोगों को कम्युनिटी के यहीं पर ही खड़ा किया है और उन्हें सर्टिफाइड ब्लॉकचेन एक्सपर्ट कोर्स कराए हैं, ब्लॉकचेन काउंसिल से उन्हें वेरीफाइड कराया है और आज ये मौका दे रहे हैं कि वो विजिटिंग कार्ड लेके ऑफिस खोल के तमाम उन लोगों को इसके अंदर ला सकते हैं जो पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार का यहाँ निवेश करके WyScale को बड़ा कर सकते हैं, एक बहुत बड़ा क्लाइंट बेस बना सकते हैं, एक बहुत बड़ा यहाँ पे टीम डेफी एडवाइजर की बना सकते हैं। और उन तमाम तरीकों से WyScale को बड़ा करने के बाद wychain, ब्लॉकचेन, जेके ईवीएम जो लिस्टिंग की तैयारी में है वहां सुनिश्चित कर सकते हैं कि ऐसी विचारधारा के बाद, ऐसे इकोसिस्टम को बनाने के बाद हमने भी विदेश तक वो परचम लहराया जहां से कोई ना कोई लहराना चाहता था या चाहता है। मैं यहाँ पर सभी लोगों को चेताना चाहूंगा, बताना चाहूंगा और याद दिलाना चाहूंगा, ये हमारी भिन्न भिन्न हो सकता है अपनी एक परेशानी हो कि हम कभी-कभी उचकते हों, कभी-कभी सोचते हों, कभी-कभी डरते हों, कभी-कभी भावुक होते हों और हमें ये लगता हो कि आने वाले टाइम में हमारा एज अ WYZTH का अर्ली अडॉप्टर होना क्या दर्शाता है। बट तमाम जूम मीटिंग के जरिए मैं बार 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 यही सबको मैसेज देना चाहता हूं कि दोस्तों, अगर हमारा डोमेन डायरेक्ट सेलिंग से रिलेटेड था या है और आगे भी रहेगा, तो मेरे हिसाब से आज की तारीख में जो एक्सपीरियंस हमारा था उसको भुनाने का मौका आ चुका है। अगर हम wyzth के अर्ली अडॉप्टर हैं और हमारे पास जैसा होल्डिंग wyzth है तो उसको भुनाने का मौका आ चुका है। और जुम्मा जुम्मा अभी ये 12 या 24 महीने आए जिसमें हम सभी लोगों के पास एक वाजिब तरीके से वैल्यूएशन बनाने का मौका आने वाला है और इंटरनेशनली wyzth को एक्सप्लोर या उसको डिस्ट्रीब्यूट करने का तरीका सुचारू रूप से बड़े प्लेयर्स के साथ या बड़े इकोनॉमिक होल्डर के साथ या बड़ी ब्लॉकचेन के साथ वहां कोलैबोरेशन में आके ये साबित करने का है कि फ्रॉम the day first, यानी कि पहले दिन से हम सुनिश्चित रूप से या सुनिश्चित प्लानिंग से या सुनिश्चित आधार से हम इस चीज पे तत्पर थे जहां पर ये पूरा इकोसिस्टम वाजिब रूप से बन सके। अब बात करते हैं लास्ट के 2 मिनट की, तो यहाँ पे दो चीजें बताना चाहूंगा। एलेक्सा में जितने भी लोग पार्टिसिपेंट हैं उन सबका अगले 30 से 40 दिन में हम बराबर का wyzth दे देंगे। उसके बाद जिन लोगों का yeepule में 375 डॉलर के हिसाब से wyzth आया है उनको भी मैं अगले 60 से 90 दिन में 20 डॉलर के हिसाब से wyzth जो बचा हुआ है वो भी उनके एड्रेस पे दे दूंगा। अब बात ये आई सामने कि wyzth की लिस्टिंग की तैयारी में दोस्तों 20 डॉलर की हम लोग जा रहे हैं। इथेरियम के साथ प्रपोजल जो हमारा गया है वो 20 डॉलर के हिसाब से गया है। चौबीस लाख छियालीस हजार नौ सौ पचास wyzth आज की तारीख में मार्केट है, मेरे हिसाब से 50 लाख हो जाएंगे और 50 लाख wyzth को सुनिश्चित रूप से वहां लिक्विडेशन डाल के WyScale को पैरेलली खड़ा करके wychain को लिस्ट कराने की तैयारी में हैशटैग दिसंबर 2025 तक हम सुनिश्चित या आधार से बिल्कुल सही तरीके से जा रहे हैं। तो जिन लोगों के मन में ऐसा था उनको 375 डॉलर से माइग्रेशन मिला, उन लोगों की भी समस्या मैंने सॉल्व कर दी है। और धन्यवाद सीपी पटेल जी का कि उन्होंने एक अपने लिए एक ऐसी विचारधारा रखी और सारी कम्युनिटी को एक साथ समझा, और समझाने के उपरांत ये डिसीजन भी मैंने लिया कि 20 डॉलर के हिसाब से उनका कंपेंसेट कर देंगे, लेकिन इसमें 90 दिन का समय लगेगा दोस्तों। और एलेक्सा उससे पहले जिन लोगों का बराबर करना है उसको भी मैं 30 से 40 दिन के अंदर बराबर करने जा रहा हूं। तो मेरे हिसाब से सारी विन विन सिचुएशन है। और एंड में दिखाना चाहूंगा आप सभी लोग जितने भी यहाँ पे फील्ड ऑफिसर बन चुके हैं, बनने की तैयारी में हैं, बनने जा रहे हैं, तो तमाम लोगों के लिए 1 मई से 31 मई का कॉन्टेस्ट है। आपको यहाँ पर डेफी एडवाइजर बनाने हैं और उनका एक्टिवेशन 8,000 रुपए या 100 डॉलर से करना है। अगर 20 से ज्यादा आप अपनी टीम बनाते हैं तो यहाँ पर 2,000 रुपए पर डेफी एडवाइजर आपको एज ए रिक्रूटमेंट रेस के तहत मिलता है और आपकी टीम सुनिश्चित होती है, बनती है। उसके लिए यहाँ ट्रेनिंग सेशन डेली चल रहे हैं। साथ में आप अगर टीम से यहाँ पर नियमित रूप से आईएनआर में काम करना चाहें तो 20,000 रुपए तक विदाउट केवाईसी आप यहाँ इन्वेस्टमेंट करा सकते हैं। अगर उससे बड़ा।
कराना चाहें तो आप यहाँ पे यूएसडीटी के सौजन्य से करा सकते हैं। दोस्तों, हम एक बहुत सही प्लानिंग के जरिए धीरे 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 शनि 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 आगे बढ़ रहे हैं और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, यहां पर ना किसी को मुंह छुपाने की जरूरत है, ना ही किसी को भागने की जरूरत है। और व्यक्तिगत रूप से बताऊं तो wyzth market के अंदर सब कुछ देने के बाद भी शायद पचास लाख से कम में ही रहने वाला है। तो मैं दोबारा से याद दिलाना चाहता हूं उन तमाम लोगों को भी जो आज की तारीख में हमें गलत सोच रहे हैं, उन तमाम लोगों को भी जो आज की तारीख में फिफ्टी फिफ्टी हैं, और उन तमाम लोगों को जो हमारे साथ हैं। यहां पर हम सभी लोग मिलके इस कम्युनिटी को आगे ले आ रहे हैं, या प्रयास कर रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि जैसे इकोसिस्टम बनता है वैसे ही एक नया इकोसिस्टम देश विदेश में आने वाला है। चार स्तंभ इसके अंदर हैं, चौथे स्तंभ की तैयारी हम कर चुके हैं। भरपूर टाइम है हमारे पास, भरपूर टीम है हमारे पास, भरपूर तरीके हैं हमारे पास और भरपूर नीयत है हमारे पास। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Over to Raminder sir.
Thank you very much sir, और बहुत बड़ी सौगातें आज आपने दे दी और बड़े अनाउंसमेंट भी आपने कर दिए। तो दोस्तों, जैसा सर ने कहा कि जरूरी नहीं है कि दिसंबर 2025 जो आपको भिन्न भिन्न प्रिंट मीडिया के माध्यम से फुल पेज एड देकर के बताया गया, तो ऐसा नहीं है कि दिसंबर 2025 में ही लिस्ट होगा। अब दिसंबर 2025 जो है वो हमारी लास्ट समय सीमा है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये बताइए कि हमारे ब्लॉक्स जो है इथेरियम की कोलैबोरेशन में डेवलपमेंट फेज में आ चुके हैं, 15-20 दिन में आपको रिवील होकर के सामने दिखने लग जाएंगे। और एक इंपॉर्टेंट चीज क्या बोली कि एक जो एड ऑन है वो तो क्रिएट हो ही चुका है, साथ ही साथ 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में आपको हमारी बिल्कुल रंगाई पुताई, साफ सुथरी, फुल डेवलप्ड फिजिबल टेक्नोलॉजी के साथ wychain इथेरियम के साथ में जेके ईवीएम मिल जाने वाली है। फिर एक इंपॉर्टेंट चीज जो बहुत बड़ी कम्युनिटी जो पहले दिन से हमारे साथ जुड़ी है और वो यूं टच में ना होती हो लेकिन रविवार वाले दिन जरूर आती है सुनने के लिए, वो है अलेक्सा की। अलेक्सा में कई लोगों ने कॉइन लगाए थे और जी सर कुछ बोलना चाह रहे हैं?
नहीं नहीं, sorry sorry, carry on.
Okay okay, thank you. तो अलेक्सा में जिन लोगों ने यहाँ पर अपनी आईडीज लगाई थी और उनके कॉइन्स यहाँ लगे थे, उसके बाद में उसका रेट अप हो गया था क्योंकि बीस डॉलर का उस समय रेट के माध्यम से हमने जब पंद्रह जनवरी को लास्ट डेट था हमारा टोकन का, तो सभी को बीस डॉलर की यहाँ वैल्यूएशन मिली। लोगों ने अपने कॉइन वहाँ इंटीग्रेट किए और आ, कुछ ये समझ समझ लें कि प्लान समझ में नहीं आया या वर्किंग उस प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाई, तो उसको शट डाउन करना पड़ा। कई लोगों की यहाँ पर समस्या जब खड़ी हुई और सर तक ये बात पहुंची कि भाई हमारे तो जितने कॉइन थे उसमें से कुछ भी नहीं आए या कुछ आए, तो सर ने यहाँ पर एक सभी को ये वो दिया था, एक तरीका, एक प्लेटफॉर्म दिया था कि point two percent per day आपको आता रहेगा, तो जितना आपने कॉइन लगाया हो उतना आपको वापस मिल जाएगा, तो नुकसान किसी का नहीं होगा। नुकसान तब होता जब ये लिस्ट पहले हो चुका होता और आपको ये कहते कि भाई भाव गिर गया, अब आप अपने अपने कॉइन ले लो।
ठीक है, तीन सौ छिहत्तर का भाव था, तीन सौ छिहत्तर से आपकी आइडिया लगवा करके और बीस डॉलर पे मान लो कि इसको लिस्ट कर देते और तो समस्या थी। लेकिन सर ने उस समस्या का समाधान आज दिया दोस्तों। ये बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है कि अलेक्सा में अब जो point two percent per day आ रहा था वो सब बंद करके आने वाले तीस दिनों के अंदर आपने जितने भी कॉइन लगाए थे वो सारे के सारे कॉइन आपके वॉलेट में यहाँ पर आ जाएंगे। एक दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, yeepule का सनसेट था। yeepule जब सनसेट हुआ तो लोगों को वहां थ्री सेवेंटी फाइव डॉलर के हिसाब से यहाँ पर कॉइन दिए गए। और अभी जब इथीरियम के साथ डेवलपमेंट हुआ तो वहां की जो टीम होती है वो सारी चीजें देखती है कि क्या फिजिबल है क्या नहीं है, कौन से नियम के अंदर है कौन से नियम के बाहर है। तो उन्हें लगा होगा कि 375 का यहाँ ये जो रेट है वो पहले दिन फिजिबल नहीं होगा, तो उनका जो सजेशन वो बीस डॉलर पे आया जिस दिन आपने पहले दिन लोगों को जो दिया था। तो सर ने यहाँ पर बीस डॉलर, क्योंकि हामी तो भरनी है अगर इथेरियम के साथ काम करना है तो, है ना। क्या होता है दोस्तों, कई बारी आपको सामने वाले के साथ में अपनी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बनानी पड़ती है, कई बार सामने वाले को आपके साथ में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बनानी पड़ती है। और इथेरियम अभी सिरमौर है, तो जब उन्होंने ये सजेशन दिया कि भाई ये इसको बीस डॉलर के ऊपर आप नहीं कर सकते क्योंकि आपकी जो अर्ली एडॉप्टर हैं या पहले की पब्लिक है या जिन्हें हम ट्रिपल एफ कह लें, ट्रिपल एफ का मतलब होता है फ्रेंड और जो फैमिली होती है, उनसे अगर कोई फंडिंग लेकर के काम चालू कर रहे हो तो जो आपने शेयर का भाव वहां पर रखा था उसी शेयर के भाव को आपको यहाँ पर लिस्टिंग पर भी रखना पड़ेगा, और वो वहां था बीस डॉलर। तो बीस डॉलर से किया तो yeepule में जिन लोगों की आइडिया थी, हालांकि yeepule में जो आइडिया लगाई थी सभी को पता है वो किस तरह से लगी हुई थी, कई सारी वैल्यूएशन उसको बनाई गई थी, लेकिन सर की ये हृदयता है, सर का साफ सुथरा नेचर है, काम करने का तरीका बहुत साफ सुथरा है, तो उन्होंने ये कहा कि चलो yeepule में अगर 375 के भाव से आपको अगर यहाँ वहाँ दस हजार डॉलर से ऊपर की आईडी किसी की नहीं थी वहां पे, है ना, और किसी ने भी दस हजार डॉलर फ्रेश नहीं लगाए थे, कमाए हुए ही लगाए थे, तो उनको भी यहाँ बीस डॉलर के माध्यम से कॉइन आ जाएंगे, ये सर ने कहा। लेकिन ऐसा होने में तीस से नब्बे दिन का समय जाएगा, ये आज की मीटिंग में हमको मालूम पड़ा। तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। होता क्या है, जब भी कोई एक अच्छी टेक्नोलॉजी, अच्छी कंपनी या अच्छा प्रोडक्ट आप मार्केट में लाना चाहते हो या अच्छी सर्विसेज मार्केट में लाना चाहते हो, तो सबसे पहले उसका एक व्यक्ति के अंदर आइडिया आता है, ठीक है, यानी आइडिएशन फेज में होते हो। फिर आइडिया आने के बाद में क्या करते हो आप, एक संसाधनों को जुटा करके एक प्रोटोटाइप बनाते हो, उसका एक नमूना जिसे कहते हैं। फिर क्या करते हो, उस प्रोटोटाइप की पोजिशनिंग करते हो मार्केट में कि इस प्रोडक्ट का उन लोगों को जिनकी आवश्यकता है, जिनको आवश्यकता है इस प्रोडक्ट की, उसके बीच में इसे लॉन्च करते हैं और ये देखते हैं क्या ये चलेगा या इसमें क्या कमियां हैं। फिर मान लो कुछ कमी होती तो वापस बुलाया जाता है, उसे सही करके फिर से उसे मार्केट में डाला जाता है। फिर जब वो मार्केट में जाता है तो फिर वो सस्टेनेबल वाली स्थिति में आती है कि कितना सस्टेन कर पाता है, और मालूम पड़ता है सब कुछ ओके है तो फिर उसके बाद में उसे स्केलेबल यानी बड़ी मात्रा में बनाया जाता है। अब हम यहाँ सुनते चले आए हैं कि Crypto जो है वो पूरे वर्ल्ड का है, पर पिछले दो ढाई सालों में हमने देखा कि यहाँ जरूर सात आठ कंट्रीज के यूजर्स और इसके होल्डर्स हमारे साथ में है, लेकिन मेन जो है वो हिंदुस्तानी लोग ही हैं।
हम ही लोग हैं wychain में। तो अभी क्या हुआ, हम प्रोटोटाइप से पोजिशनिंग की ओर है। इसके बाद में सस्टेनेबल, अभी आपसे दो महीने बाद हम कहाँ जाएंगे, सस्टेनेबल मोड में, जब अक्टूबर में सर ने कहा कि हम इथेरियम के साथ में आएंगे। और स्केलेबल कब होंगे हम, 2025 में। तो सर हर चीज में एक स्टेप लगती है। तो शुरुआत में क्या होता है, जब आइडिएशन आता है ना दोस्तों, तो क्या होता है, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में फंडिंग करके बूट स्ट्रैप करें या फ्रेंड ऑफ फ्रेंड से या फिर फैमिली उससे फंड लिया जाए। और उससे फंड लेने के बाद में जब कोई प्रोडक्ट बनता है तो क्या होता है, उस प्रोडक्ट को देख करके एक सीड फंडर आ जाता है। और आज सर के मुंह से आपने एक इंक्यूबेटर बात सुनी होगी। इंक्यूबेटर कौन होते हैं? इंक्यूबेटर जैसे वो मुर्गी अंडे देती है ना, तो फिर अपने बच्चों अंडे को जो है 21 दिन जो है वो अपने पंखों से ढक के रखती है, गर्मी देती है, उसे बोल, बोला जाता है इंक्यूबेशन करना। तो यहाँ पर जो एक आइडिया निकला, उस आइडिया को सीड फंडर के माध्यम से और ऊपर ले जाते हैं, फिर उसको इंक्यूबेटर देते हैं। इंक्यूबेट करने के बाद में जब उसमें से बच्चे निकलते हैं तो बच्चे भी कमजोर हैं अंडे की तरह। फिर क्या किया जाता है, वहां पर एक एंजल इन्वेस्टर टाइप के लोग आते हैं, तो हमसे अप्रोच कर रहे हैं। यहाँ पर अभी सर ने बताया कि कई सारे लोग आते हैं जो वन टाइम यहाँ फंडिंग देने की बात करते हैं कि आपके सिस्टम में हिस्सेदार बना दीजिए। लेकिन क्या सर अकेले हिस्सेदार बना सकते हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि हम लोग भी तो हिस्सेदार हैं, हम सबकी अगर मान लो सहमति होगी तो बना सकते हैं। ठीक है, मेजोरिटी जो है वो सर के पास में है, लेकिन फिर भी हम लोग अर्ली अडॉप्टर हैं, तो उस चीज को सर ने यहाँ पर स्वीकार नहीं किया। यहाँ फंडिंग क्या है, लोगों से ही आनी चाहिए। एक सिंगल व्यक्ति अगर यहाँ इन्वेस्टर बन जाएगा तो वो ही इस पूरे सिस्टम को होल्ड कर सकता है, जबकि यहाँ हम डेफी में हैं, तो डेफी में कोई एक व्यक्ति होल्ड कर ही नहीं सकता। तो क्या होता है, सीड फंडर के बाद इंक्यूबेटर, फिर उसके बाद एंजल इन्वेस्टर, फिर एक्सीलेटर, फिर वेंचर कैपिटलिस्ट, फिर प्राइवेट इक्विटीज, और उसके बाद में मार्केट में जाके हमारा समावेश हो जाता है। तो बिल्कुल सही तरीके से, लेजिट तरीके से स्टेप बाय स्टेप यहाँ चलते चले जा रहे हैं। हाँ, नीचे आपस में लोग किस तरह से एक दूसरे से कमिटमेंट करके क्या सही गलत कर रहे हैं, उसका ज्ञान ना तो यहाँ सिस्टम को हो सकता है और ना होना चाहिए। ठीक है, ना क्रिएटर को उसका ज्ञान है, ना इसके अलावा हम लोगों में से किसी को इसका ज्ञान है। तो जो नीचे के लोग आपस में ये काम कर रहे हैं, मेरा सभी से एक विनम्र निवेदन ही है, देखो हम लोग एक साफ सुथरे अच्छे बिजनेस में, टेक्निकल बिजनेस में, यहाँ किसी प्रकार का हेरफेर अगर होगा तो ब्लॉकचेन पे साफ दिखाई पड़ता है। सर ने अभी क्या कहा, सर ने आपको ये भी बता दिया कि भाई चौबीस लाख छियालीस हजार नौ सौ पचास कॉइन अभी तक मार्केट में है पांच करोड़ में से, तो बाकी के जो लगभग चार करोड़ पिचहत्तर लाख हैं वो तो अभी सिस्टम के अंदर ही है, है ना। तो ये चीजें समझने वाली हैं और समझ के समझाने वाली भी हैं। और WyScale क्या है, एक लिक्विडिटी इकट्ठे करने का काम कर रहा है, जो हमारी ही ब्लॉकचेन को आगे जाकर के लिक्विडिटी प्रोवाइड करेगा, और वहां से भी जो है जो अर्ली अडॉप्टर हैं एक बहुत अच्छी वेल्थ को क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल ये पूरी कहानी है दोस्तों, ये समझनी भी है, समझानी भी है। हाँ, किसी के साथ गलत ना किया है और ना करेंगे, और ना गलत होना आपको करना चाहिए। ठीक है, किसी ने आपसे ओवर कमिटमेंट किया है तो उस अगले की गलती है, आपने किसी से किया है तो आपकी गलती है।
पहले दिन से ये कहा जाता है कि ना किसी का घर बिकवाना, ना किसी की गाड़ी बिकवानी, एक छोटा छोटा सा फंड क्राउड फंडिंग के माध्यम से एक सिस्टम को खड़ा करने का प्रयास है और उसमें धीरे धीरे आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल से आज के लिए इतना ही। और WyScale एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, उसको समझिए, अच्छी तरह से सीखिए किस तरह से वो काम करता है, लोगों को सिखाइए और एक अच्छा भविष्य के लिए पाथवे क्रिएट कीजिए। Thank you very much.